हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो अर्जुन एड्यूकेशन दोस्तों आज हम बात करेंगे हेलन आफ ट्रॉय की हेलन आफ ट्रॉय को ग्रीक लेजेंड्स में हेलन आफ स्पार्टा भी कहा जाता है और ये दुनिया की सबसे खुबसूरत ब्यूटिफुल वमेन के रूप में बहुत फेमस है और ये इंडिरेक्ली ट्रोजन वार की वज़ा भी बनी वो किंग अफ गॉर्ड्स जीयस की डॉटर थी जीयस स्वान के रूप में खांस के रूप में लिडा के पास आया और उनकी यूनियन से हेलन का जनम हुआ कुछ वर्शन्स में उसे जीयस और नेमसिस की डॉटर भी कहते हैं मगर ग्रीक लेजेंड्स में हर चीज़ को जीयस के साथ जोडने का एक ट्रेंड भी जीयस को हेलन का फादर कहने की वज़ा हो सकता है पहराल हेलन का फादर लिडा का हस्बेंट टिंडेरियस को ही माना जाता है जो की स्पार्टा का किंग था हेलन ट्राइकलाइटमनेस्टरा की सिस्टर थी जो की एगामेमनान की वाइफ थी As a young girl, Helen को Thesias, जो की Greek Legends के Cording, Athens के King Egeuse का बीटा था उसने abduct कर लिया था Helen को, मगर Helen के भाईयों ने उसे बचा लिया इसके बाद Helen की शादी के लिए उसके सारे suitors का एक competition अरेंज किया गया जिसमें Odysseus समेत बहुत सारे warriors आए और Manolis इसमें victorious रहा उसके साथ Helen की शादी हो गई, मगर उस समय उसके सारे suitors जो की Greece के different parts में से आए थे, सबने ही कसम खाई कि वो winning suitor Manolis को जब भी Helen के लिए military assistance की चाहिए होगी तो provide करेंगे इसी obligation की वज़ा से सारे warriors Trojan War का हिस्सा भी बने जब उसकी marriage Manolis के साथ हुई तो उसकी age काफी चोटी थी और वो उसके warrior traits को अच्छे से समझ नहीं पाई थी और इसलिए शायद जब Paris उसके संपर्क में आया होगा तो वह जल्दी ही उससे attract हो गई काफी देर तक Manolis के साथ उसकी शादी अच्छे से चलती रही और इसी भी चुनकी एक daughter हर्मियानी भी हुई फिर Paris जो की Troy के king prime का बेटा था एक diplomatic mission पे स्पाटा गया इस journey से पहले Zeus ने Paris को most beautiful goddess चुनने के लिए point किया था जिसमें से like Hera, Athena और Aphrodite जो थी वो contestants थी उसका favor earn करने के लिए Aphrodite ने उसको वादा किया कि वो अगर उसे most beautiful goddess चुन लेता है तो वो उसकी दुनिया की सबसे खुबसूरत women के साथ शादी करवा देगी और सारे Troy को तहस नहस कर देते है सारे warriors को मार दिया जाता है और शहर को आग लगा दी जाती है Homer अपने epic में Helen को एक regretful woman के रूप में प्रेजेंट करता है जिसको अपने किये पे पच्चतावा है और ऐसा भी उसने दिखाया है कि Trojan उसे नफरत करने लगते हैं क्योंकि उसी की वज़ा से उनका सारा शहर तबाह हो गया वार में Paris के मरने के बाद उसकी शादी डिफाबस जो की Paris का प्रदर था उसके साथ कर दी जाती है एसकलस के प्ले एगमेमनौन में भी हैलन को उसमें हैलन और मैनलोस को वापिस जाते हुए दिखा दिया जाता है मगर उनका शिप रास्ते में लॉस्ट हो जाता है जिसका अंत तक कुछ पता नहीं चलता ओडिसी में उसे मैनलोस के साथ happily reunited present किया जाता है और एक और वर्जिन में मैनलोस के वार में मरने के बाद हैलन रॉड्स आइलन पे उसको भेज दिया जाता है जहां पे उसे रॉड्स की क्वीन पॉलिक सो अपने हस्बेंट टलेप टोमस की ट्रॉइ में डेथ की वज़ा से हैंग करवा देती है लेकोनिया में हैलन को एक डीटी के रूप में डीटी ओफ सेलर्स के रूप में एक देवी का दर्जा मिला हुआ है रॉड्स में उसका एक मंदीर भी है और जहां पे हर साल एक फेस्टिवल भी हेलन के ओनर में अरेंज किया जाता है तो दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें जरूर पताईए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए थैंक यू